बहुत स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel Padhai Karo Online पर। आज की क्लास के माध्यम से हम देखेंगे, आज की क्लास में हम जो है food nutrition hygiene यानी खाद्य पोषण स्वच्छता, जो आपका एक पेपर पढ़ना रहता है, आपके B A B S C B com सभी कोर्सों में जो है आपका कंपलसरी का आपका पेपर होता है। ये पेपर आपका ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर आपका होता है सभी विश्वविद्यालय में, क्योंकि आपका कंपलसरी का पेपर ही है, ठीक है। सभी विश्वविद्यालय यूपी के जितने भी विश्वविद्यालय हैं सभी का सिलेबस सेम ही है, सभी में सेम ही सिलेबस लगता है, सभी का सेम ही पैटर्न है एग्जाम का, इस पेपर का, ठीक है। इसकी मैंने सारी जो है चैप्टर वाइज क्लासें करा रहा हूँ, आप जाकर प्ले लिस्ट में जरूर वॉच कीजिएगा। सारी चैप्टर वाइज जो है इसमें टोटल जो है फोर ही यूनिट है, जिसमें से जो हम दो यूनिट कवर कर चुके हैं। और आज की क्लास में जो हम इसकी तीसरी यूनिट जो कि है इसमें जो है एक हज़ार दिवसीय जो पोषण होता है, इसी को आज हम कवर कर रहे हैं। तीसरी इसकी यूनिट है, आपका तीसरा चैप्टर है। और इसके बाद आपकी एक यूनिट और आपकी बच रही है सामुदायिक केंद्र से आपके हेल्थ से रिलेटेड है, उसकी भी जो है बहुत ही जल्द वीडियो आ जाएगी। आप सारा कह सकते हो इसमें कि जो चैप्टर वाइज मैंने क्लासें कराई हैं, आप जाकर प्ले लिस्ट से आप सभी तैयार कर लो पर्सन। भैया इससे बाहर तो एक भी पर्सन एग्जाम में बनेगा ही नहीं, क्योंकि एग्जाम से सिलेबस से बाहर कोई भी प्रश्न आपके एग्जाम में नहीं पूछा जाता है, ठीक है। चलेगा, आज हम इसी इसमें कि जितने भी आपके प्रश्न हैं आपके food nutrition hygiene आपका यूनिट जो है आपका थ्री, जिसमें जो है आप एक हज़ार दिवसीय पोषण क्या होता है बच्चों के बारे में, यही हम इसी के जो है mcq आज हम कराने का प्रयास करें। इसलिए जो भी विद्यार्थी देख रहा हो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेगा आज की क्लास को, जिससे सभी विद्यार्थी जो है आज की क्लास यानी इसका जो है तीसरा यूनिट भी कवर कर सकें, ठीक है। चलेगा, हम परसों की ओर बहुत ही तीव्र गति से बढ़ रहे हैं। चलिएगा, यहाँ से हम परसों को और बहुत ही तीव्र गति से बढ़ रहे हैं। इसमें आपका जो यूनिट आपकी थ्री है, इसमें आपको पढ़ना है एक जो है हजारिये दिवसीय भोजन क्या होता है बच्चों का, एक हज़ार दिन का भोजन क्या होता है, न्यूट्रिशन क्या होता है बच्चों के लिए, इसी के अंतर्गत इसी के हम आज mcq देखेंगे। चलेगा, हम परसों को और बहुत ही तीव्र गति से बढ़ रहे हैं। इसकी सारी मैंने चैप्टर वाइज क्लासें करा दी हैं। मैंने आपके ba bsc के जो है मैं सभी model paper important question answer का भी वीडियो मैंने प्रोवाइड कर रखा है, आप जाकर प्ले लिस्ट में जरूर वॉच कीजिएगा सभी वीडियो को। चलेगा, यहाँ से हम प्रश्नों पर आ चुके हैं, जो कि इसमें का पहला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है कि माता के दूध में जो है पाया जाता है, तो इसमें जो है वसा, कोलेस्ट्रॉल, खनिज, विटामिन से सभी चीज़ें पाई जाती हैं, ठीक है। इसमें का डी ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है, जो कि आपका दो नंबर क्वेश्चन है। थोड़ा सा क्वेश्चन नहीं, जो पहला आपका दिया हुआ है इसमें थोड़ा सा मैं और भी बताने का प्रयास करूंगा, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है दो प्रकार से पूछा जाता है। पूछ लेता है कि माँ का पीला गाढ़ा दूध जो है उसको क्या कहते हैं, तो उसको जो है कोलेस्ट्रम कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? कोलेस्ट्रम कहते हैं। ये भी आप याद कर लीजिएगा, एग्जाम में फंस सकता है क्वेश्चन, बिल्कुल एग्जाम में फंसेगा, ठीक है। माँ का प्रथम स्तन दूध जो होता है कोलेस्ट्रम होता है, ठीक है। अगले प्रश्न बढ़ेंगे, जो कि आपका दिया हो कि बच्चों में जो है हीमोग्लोबिन का जो स्तर होता है ये कितना होता है, तो ये होता है चौदह से यानी बारह से चौदह ग्राम होता है। इसका राइट विकल्प हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन भी आपका कि एनीमिया के कितने प्रकार देखने को मिलते हैं, तो इसके दो ही टाइप्स इसके देखने को मिलते हैं, इसका पहला विकल्प सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया कि मनुष्य में जो है क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है, तो ये जो है तेईस जोड़ी होती है, सभी को पता होगा, ठीक है। इसका जो राइट विकल्प हो जाएगा वो रहेगा आपका बी ऑप्शन, इसमें का एकदम राइट विकल्प रहेगा।
फिर अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है जो कि आपका है यहाँ से पाँच नंबर क्वेश्चन कि वंशानुक्रम का जो है नियम किसने दिया था, तो ग्रेगर जॉन मेंडल ने दिया था, सभी को पता भी होगा, इसका राइट विकल्प हो जाएगा पहला। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है कि संपूर्ण गर्भकालीन अवस्था जो है लगभग कितने दिन की जो है होती है, तो गर्भकालीन अवस्था जो होती है नौ मंथ की होती है प्रेगनेंसी, ठीक है, यानी 280 दिन का। इसका राइट विकल्प सी हो जाएगा। ये क्वेश्चन एग्जाम में हर साल पूछा जाता है, बिल्कुल ये क्वेश्चन आपको मिलेगा अपने एग्जाम में। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया कि किस विकास की जो है गति गर्भकालीन अवस्था में जो है तीव्र हो जाती है, तो शारीरिक हो जाती है, इसका पहला विकल्प एकदम सही हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन भी आपका जो कि आठ नंबर क्वेश्चन है, इसको भी हम देखेंगे। आठ नंबर क्वेश्चन आपका दिया हुआ है जो कि है कि गर्भावस्था में जो है शारीरिक भार तेजी से जो है किस अवधि में जो है बढ़ता है, तो तीसरे माह के बाद बढ़ता है, इसका राइट विकल्प हो जाएगा डी इसमें का चौथा विकल्प। अगला क्वेश्चन भी आपका कि अंडाणु जो है पार-, परिपक्व जो है होता है तो कितने दिन में होता है, तो ये अट्ठाईस दिन में होता है, ठीक है, इसका राइट विकल्प हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया कि नवजात जो है अवस्था है, तो नवजात अवस्था की हम बात करें तो नवजात अवस्था आपकी कौन सी होती है, तो समायोजन होती है, इसका पहला विकल्प सही हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है जो कि आपका ग्यारह नंबर क्वेश्चन की अभिवृद्धि को जो है कोश की वृद्धि के अर्थ में जो है किसने जो है संयुक्त किया है, ठीक है, तो आपके फ्रेक ने किया है, इसका राइट विकल्प पहला रहेगा। अगला क्वेश्चन भी आपका वृद्धि पर जो है कौन सी विशेषता लागू नहीं होती है, ठीक है, तो इसमें जो है वृद्धि को जो है स्पष्ट इकाइयों में जो है मापना संभव नहीं है, तो ये वृद्धि नहीं लागू होती है और सभी लागू होती है, ठीक है। अगला प्रश्न को बढ़ेंगे कि विकास प्रक्रिया है, तो विकास कैसी प्रक्रिया, तो विकास जो है जीवन पर्यंत प्रक्रिया है, जैसे कि शिक्षा होती है जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया होती है, और ठीक उसी प्रकार विकास भी जो है जीवन पर्यंत चलता रहता है। अगले प्रश्न को बढ़ेंगे, इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन भी आपका कि बालक के विकास को जो है सबसे अधिक प्रभावित करने वाला कारक कौन सा है, तो बालक के विकास को सबसे ज़्यादा जो प्रभावित करता है, इफेक्ट करता है, तो वंशानुक्रम कहता है, ठीक है, इसका राइट विकल्प हो जाएगा चौथा। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया कि विकास को जो है प्रभावित करने वाले कारक नहीं है, तो विकास को जो है कौन से कारक जो है प्रभावित नहीं करता है, तो बुद्धि उपलब्धि उपलब्धि या फिर प्रजाति या फिर संस्कृति। देखिए आपको जो विकास को प्रभावित करने वाले जो कारक हैं, बुद्धि हो गया, प्रजाति, संस्कृति सभी करते हैं, लेकिन उपलब्धि उपलब्धि से इसका कोई भी लेना देना नहीं है, इसलिए इसमें का जो है दूसरा ऑप्शन से हो जाएगा। अगला ऑप्शन भी आपका विकास तथा आयु में जो है क्या संबंध होता है, तो इसका बीच में संबंध जो है विकास आयु के अनुसार ही होता है, इसका राइट विकल्प हो जाएगा बी। अगला ऑप्शन भी आपका कि बालक की जो है तीव्र बुद्धि का विकास पर जो है क्या प्रभाव इसका पड़ता है, क्या इफेक्ट पड़ता है, तो विकास जो है ये सामान्य से तीव्र हो जाता है, यानी तेजा हो जाता, तेज हो जाता है, ठीक है, सामान्य से यही इसका प्रभाव पड़ता है बस। अगला क्वेश्चन भी आपका कि सामान्य स्वास्थ्य का जो है विकास पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो इस क्वेश्चन की हम बात करें तो विकास जो है सामान्य ही रहता है, इसका राइट विकल्प बी हो जाएगा। अगला ऑप्शन भी आपका कि विकास पर जो है कौन सी जो है विशेषता नहीं लागू होती है, तो विकास पर जो है विकास को जो है स्पष्ट इकाइयों में मापा जा सकता है, ठीक है। ये लागू नहीं होता और सभी चीज़ें लागू होती हैं, ठीक है, क्योंकि इसको इकाइयों में मापा नहीं जा सकता है, ठीक है। अगले प्रश्न पढ़ेंगे कि बच्चों के लिए जो है कौन सा दूध जो है सर्वोत्तम है, तो माँ का दूध सर्वोत्तम है, ठीक है, इसका राइट विकल्प हो जाएगा इसका डी ऑप्शन। अगला ऑप्शन भी आपका कि शिशुओं के जो है दांतों को स्वास्थ्य के लिए किस पोषक तत्व की आवश्यकता होती है, तो ये चाहे शिशु हो चाहे आपका यंग व्यक्ति हो, कैल्शियम जो है आपके हड्डी और दांतों के लिए बहुत ही लाभदायक है। तो कैल्शियम it's very very modes इस कह सकते हो मिनरल्स है, ठीक है। अगला प्रश्न पढ़ेंगे जो कि आपका देखिए नवजात शिशु का आहार होना चाहिए, तो कैसा होना चाहिए, तो माँ का दूध ही होना चाहिए, इसका राइट विकल्प हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन भी आपका कि जन्म के समय जो है परिपक्व शिशु का औसतन भार कितना होता है, तो ये जो है तीन किलो से लेकर जो है साढ़े तीन के जी तक का होता है, इसका राइट विकल्प हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन भी आपका शिशु को जो है अर्ध अर्ध ठोस हुआ जो है ठोस आहार जो है किस समय देना चाहिए, तो ये जो है आठ से जो है सात से आठ महीने के बाद जो है देना चाहिए, शुरू करना चाहिए। अगला क्वेश्चन भी आपका देखो कि हड्डियों के निर्माण और मजबूती के लिए कैल्शियम बहुत ही आवश्यक है, ठीक है। मैंने पहले भी आपको बताया हड्डियों और जो है दांतों के लिए कैल्शियम it's very very modes बहुत ही महत्वपूर्ण है इस दोनों पार्ट्स के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी आपका देखो कि माँ के दूध में जो है कोलेस्ट्रम का जो प्रवाह शुरू में जो है कितने दिन तक रहता है, तो ये जो है पाँच से छः दिन तक ही रहता है शुरुआती, इसका राइट विकल्प हो जाएगा डी, ठीक है। माँ का प्रथम स्तन दूध कोलेस्ट्रम होता है, ये याद रखिएगा, क्वेश्चन एग्जाम में यही पूछा जाएगा कि माँ का प्रथम पीला जो गाढ़ा दूध होता है उसको क्या कहते हैं, तो उसको कोलेस्ट्रम कहते हैं। अगला क्वेश्चन भी आपका कि गाय के दूध में जो है माँ के दूध की जो अपेक्षा प्रोटीन और कैल्शियम कितने गुना जो है अधिक होता है, तो ये जो होता है तीन गुना अधिक होता है, इसका राइट विकल्प हो जाएगा बी। अगला ऑप्शन भी आपका माँ का जो है दूध बच्चों के लिए जो सर्वोत्तम है, क्योंकि इससे जो है बच्चा जो है मोटा हो जाता है, संक्रमण रोग नहीं होते हैं। तो भैया संक्रमण रोग नहीं होता क्योंकि ये कह सकते हो इम्यूनिटी बूस्टर भी है, ठीक है, और साथ में देखा जाए इस, इस रोगों से बचाता भी है। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है कि एक वर्ष तक के जो है शिशु को जो है विटामिन सी की जो है कितनी मात्रा देनी चाहिए, तो पैंतीस ग्राम देनी चाहिए, इसका पहला विकल्प एकदम सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन भी आपका देखिए पूरक आहार जो है किस आयु के बाद जो है शिशु को अनिवार्य रूप से प्रदान करना चाहिए, तो ये जो है छः महीने के बाद ही देना चाहिए। तो यहाँ से कहने का मतलब ये हो गया है, तो ये जो है शिशुओं की बात आई है, ये क्वेश्चन दो प्रकार से पूछता है कि विनिंग कब से प्रारंभ करना चाहिए, यानी जो दूध तो छुड़वाते हैं माताएं, तो विनिंग प्रारंभ करने का मतलब होता है बच्चे को दूध ना देकर बाहरी पदार्थ से देना। तो जो देखा जाए तो छः महीने तक जो है माँ का प्रथम स्तन दूध ही सबसे बेटर रहता है बच्चों के लिए। उसके साथ साथ आप छः महीने के बाद जो है उसको और भी कह सकते हो अनिवार्य कह सकते हो पूरक आहार भी आपको उसके बाद ही देना चाहिए, उससे पहले नहीं आपको प्रारंभ करना चाहिए।
अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है, जो कि है आपका कि एक से तीन वर्ष के बालक को जो है प्रतिदिन कितने जो है किलो कैलोरी की आवश्यकता होती है, तो 1240 की होती है। अगला क्वेश्चन भी आपका कि शैशवावस्था जो है जन्म से दो सप्ताह तक चलती है और उसके बाद जो है बचपनावस्था से प्रारंभ हो जाती है और जो दो वर्ष तक चलती है। यह विचार जो है निम्न में से किसका है? तो ये जो विचार आपका है ये हर लाख का विचार है, इसका बी ऑप्शन सही रहेगा। अगला ऑप्शन आपका, यदि बच्चे के आहार को जो है पशु प्रोटीन से जो है मुक्त रखने की आवश्यकता है तो जो है कौन सा फार्मूला सहायता कर सकता है आपको? तो ये जो है सोया आधारित, ठीक है, क्योंकि प्रोटीन का जो है कह सकते हो प्रोटीन ही जो आपका सोया जगत का मतलब होता है सोयाबीन, ठीक है। तो ये जो है वनस्पति जगत से प्राप्त होता है सोयाबीन, जो कि प्रोटीन का एक अच्छा सोर्स माना गया है। यहाँ से बात की गई है कि बच्चों को जो है कह सकते हो कि पशु प्रोटीन, पशु का मतलब होता है ऐसी प्रोटीन जो पशुओं को खाकर प्राप्त होती है, उससे यदि बच्चों को दूर रखना चाहते हो तो कौन से उसको भोजन दोगे जिससे उसको अधिक मात्रा में प्रोटीन प्राप्त हो, ठीक है। तो सोयाबीन प्रोटीन प्राप्त का बहुत ही अच्छा साधन है शाकाहारी में, ठीक है, क्योंकि ये जो है कह सकते हो ये जो है वनस्पति जगत है का जो है सोयाबीन है। अगले प्रश्न बढ़ेंगे, जो कि आपका क्वेश्चन आपका दिया हुआ है कि पालक के जो है सभी, हाँ क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, पालक नहीं सॉरी बालक दिया हुआ है, बालक के सभी जो है दूध के दांत जो है किस आयु में जो है आ जाते हैं, ठीक है। तो कितने समय में आ जाते हैं बालक के सभी दांत? तो ये जो है बीस से जो है चौबीस मास का मतलब होता है महीने में आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है कि गर्भावस्था में जो है गर्भावस्था के समय स्त्री में जो है कौन से परिवर्तन होते हैं? तो इसमें जो है शारीरिक मानसिक दोनों होते हैं, आप सी लगाइएगा। अगला ऑप्शन भी आपका दिया हुआ कि साधारण स्त्री की अपेक्षा जो है गर्भवती गर्भवती स्त्री को जो है कैलोरी कितनी जो है इसकी आवश्यकता अधिक बढ़ जाती है, तो इसकी आवश्यकता जो बढ़ जाती है तीन सौ की बढ़ जाती है, इसका पहला विकल्प सही हो जाएगा। अगला ऑप्शन भी आपका दिया कि गर्भावस्था का जो है तीसरा प्रमुख लक्षण क्या होता है, तो ये जो है तीसरा प्रमुख लक्षण की बात आई है तो बार बार पेशाब आना या फिर जी मतलाना, तो इसकी हम बात कर लें तो इसका बी ही ऑप्शन एकदम राइट रहेगा। अगला ऑप्शन भी आपका दिया हुआ है कि गर्भावस्था का जो है उचित समय माना जाता है, तो ये जो है तीसरे माह से जो है शिशु के जन्म तक माना जाता है, इसका सी ऑप्शन सही रहेगा। अगला ऑप्शन भी आपका कि गर्भावस्था में जो है गर्भधारण से जो है दो सप्ताह के समय की अवधि को जो है क्या कहते हैं, तो उसको जो है डिम्बावस्था कहते हैं, इसका पहला विकल्प सही रहेगा। अगला ऑप्शन भी आपका गर्भावस्था में जो है कम क्रियाशील स्त्री को जो है कितनी अतिरिक्त मात्रा में प्रोटीन की जो आवश्यकता होती है, तो ये जो है सत्रह ग्राम की होती है, इसका बी ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा। अगला ऑप्शन भी आपका प्रसव पूर्व जो है पोषण में दिनों की संख्या जो है निर्धारित की गई है, तो कितनी की गई है, तो यहाँ से पर, प्रसव पूर्व का मतलब होता है कि बच्चे का ये कितनी अवधि होती है इसकी प्रेगनेंसी के टाइम, तो वो होता है दो सौ अस्सी दिन का, यानी नौ महीने की। मैंने पहले भी इससे पहले आपको क्वेश्चन कराया था।
अगला क्वेश्चन भी आपका गर्भावस्था में जो अतिरिक्त पोषण सुरक्षा जो है ये करता है, तो ये जो है शिशु की और माँ की दोनों की करता है, इसका राइट विकल्प हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन भी आपका है कि जो है गर्भावस्था में जो है कम क्रियाशील गर्भवती स्त्री को जो है कितनी कैलोरी ऊर्जा अतिरिक्त जो आवश्यकता होती है, तो 300 कैलोरी की अधिक आवश्यकता होती है अन्य लोगों की अपेक्षा, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी आपका रेशेदार पदार्थ गर्भावस्था में एवं जो है धात्री अवस्था में किस बीमारी को जो है रोकते हैं, तो रेशेदार जो पदार्थ होते हैं कब्ज को रोकने में बहुत ही सहायक हैं, ये याद रखिएगा, क्वेश्चन फंसेगा एग्जाम में। अगला क्वेश्चन भी आपका कौन सा जो है कौन सा प्रकार भोजन के जो है प्रारंभ प्रारंभिक प्रकार से जो है संबंधित नहीं है, तो कौन सा नहीं है, तो पूरक आहार जो है इससे नहीं संबंधित है और सभी है बच्चे के जो है प्रारंभिक भोजन से, क्योंकि स्तनपान आपका पशु शिशु पशु आहार ये सभी, लेकिन ये जो है कह सकते हो पूरक आहार इससे संबंधित नहीं है। अगला क्वेश्चन भी आपका कि पूरक आहार में जो है मुख्य रूप से ध्यान देना चाहिए, तो जो है पोषक तत्वों की आपको ध्यान देने की आवश्यकता होती है, इसका पहला विकल्प से रहेगा पोषक तत्वों की, कि पोषक तत्व हैं कि नहीं है उसमें, तो ये बहुत ही जरूरी होता है ध्यान देने की। गर्भावस्था स्त्री के लिए जो है वसा की आवश्यकता कितनी होती है, तो 30 ग्राम की होती है। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से जो है कौन सा कथन जो है गर्भावस्था की पोषण के संदर्भ में जो है सत्य नहीं है, यानी गलत है कहने का मतलब इनका, तो कौन सा गलत है भैया, तो पहला कुछ दिया हुआ है कि महिला के जो है कुपोषण का जो है प्रभाव गर्भस्थ शिशु पर नहीं पड़ता है। भैया जब महिला को कुपोषण होगा तो उसका प्रभाव बच्चे पर भी पड़ेगा, बिल्कुल पड़ेगा, लेकिन कह रहा कि नहीं पड़ेगा तो भैया ये गलत हो जाएगा, क्योंकि ये सत्य नहीं है, ठीक है। इसका प्रभाव बच्चे पर भी पड़ेगा, माँ पर भी पड़ेगा। अगले प्रश्न पढ़ेंगे जो कि है कि गर्भावस्था में जो है आपका चयापचय की जो है दर बढ़ जाती है, तो ये जो है सामान्य से 10 से 25% बढ़ जाती है, इसका आप सी लगाइएगा। अगला प्रश्न भी आपका गर्भावस्था में जो है हार्मोन्स की जो है क्या भूमिका होती है, तो इसकी जो भूमिका होती है इसका पहला विकल्प लगाइएगा, क्योंकि हार्मोन्स में जो है भ्रूण के जो है अंग विकसित होते हैं। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ कि गर्भावस्था महिला को जो है इसको जो है संतुलित आहार लेना चाहिए, बिल्कुल इसका डी लगाइएगा। अगला क्वेश्चन भी आपका कि महिला को जो है गर्भावस्था में जो कितनी अतिरिक्त कैलोरी की आवश्यकता होती है, तो 300 कैलोरी की। ये क्वेश्चन दो तीन बार रिपीट हुआ है। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया कि गर्भावस्था में जो है महिला को किस प्रकार का भोजन जो है ग्रहण करना चाहिए, तो पौष्टिक करना चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी आपका कि शरीर में लोहे की आपूर्ति के लिए जो है गर्भवती स्त्री को जो है क्या दिया जाना चाहिए, तो पालक दिया जाना चाहिए, ठीक है, इसका पहला विकल्प सही रहेगा। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया कि गर्भावस्थी महिला को जो है कितने ग्राम प्रोटीन की अतिरिक्त आवश्यकता होती है, तो ये जो है 40 ग्राम की होती है, इसका सी ऑप्शन लगाइएगा, एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन भी आपका गर्भावस्था के दौरान शरीर के जो है किस अंग के आकार में जो है अधिक वृद्धि होती है, ठीक है, तो ये जो है गर्भा गर्भाशय के आकार में इसका राइट विकल्प हो जाएगा पहला, अब लगाइएगा।
चलेगा, अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है, यहाँ से सबसे ज़्यादा किस अंग में वृद्धि होती है यहाँ से पूछा गया, वैसे तो सभी में होती है लेकिन आप पहला विकल्प लगाइएगा। अगला क्वेश्चन भी आपका गर्भावस्था में जो है किस प्रकार के परिवर्तन होते हैं, तो गर्भावस्था में जो परिवर्तन होते हैं ये होते हैं शारीरिक होते हैं सभी आपके, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है कि गर्भावस्था में जो है थायरॉक्सिन हार्मोन्स के निर्माण के लिए जो है किसकी उचित जो है मात्रा लेनी चाहिए, ठीक है, तो आयोडीन की लेनी चाहिए, पहला विकल्प सही रहेगा। गर्भावस्थी महिला के लिए जो है अधिक ऊर्जा लेने का जो है क्या दुष्परिणाम हो सकता है, यदि कोई गर्भावस्थी स्त्री है, महिला है, यदि वो अधिक मात्रा में कह सकते हो ऊर्जा ले रही है तो उसको क्या दुष्प्रभाव हो सकता है, तो जो है मोटापा हो जाएगा, जाहिर सी बात है। अधिक कैलोरी लोगे, अधिक एनर्जी लोगे तो मोटापा तो एक कारण है ही। अगला ऑप्शन भी आपका गर्भावस्था में जो है किसका भार जो है बढ़ जाता है, तो गर्भावस्था में जो है गुर्दे का भार बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन भी आपका कि गर्भावस्था में जो है होने वाला शारीरिक परिवर्तन क्या है, तो देखा जाए तो हार्मोन्स में परिवर्तन, शरीर के भार में भी परिवर्तन होता है, ये सारे परिवर्तन होते हैं, इसलिए आप डी लगाइएगा, एकदम सही हो जाएगा। अगला ऑप्शन भी आपका कि गर्भावस्था में जो है शरीर, गर्भावस्था में जो है शरीर में वृद्धि होती है, तो ये जो है एसिड की होती है। अगला ऑप्शन भी आपका दिया हुआ है एसिड यानी अम्ल की। अगला ऑप्शन भी आपका गर्भावस्था में जो है किसकी मात्रा जो है कम लेनी चाहिए, तो गर्भावस्था में जो है कैलोरी आपको कम लेनी चाहिए, ठीक है, नहीं तो मोटापे के आप शिकार हो जाओगे। अगला क्वेश्चन भी आपका कि गर्भावस्था में जो है किस तत्व की जो है रक्त में जो है कमी हो जाती है, ठीक है, तो गर्भावस्था में किस तत्व की जो है रक्त में कमी हो जाती है, तो भैया किसकी हो जाती है, ठीक है, तो कैल्शियम की हो जाती है या फिर आयरन की या फिर थायमीन या फिर फोलिक एसिड की, चलिए कैल्शियम की हो जाती है। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है कि गर्भावस्थी महिला के जो है शरीर में जो है किसके कारण वृद्धि होती है, तो ये जो है कैलोरी के कारण वृद्धि होती है, इसका पहला विकल्प लगेगा, एकदम सही रहेगा। गर्भावस्था में जो है सामान्य से कितनी मात्रा में जो है अतिरिक्त प्रोटीन लेना चाहिए, तो ये जो है दस ग्राम लेनी चाहिए। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है। ऑप्शन भी आपका दिया हुआ है सड़सठ नंबर की गर्भवती महिला को जो है निम्न में से कौन सा आहार जो है नहीं लेना चाहिए, ठीक है, तो गर्भवती स्त्री को जो है बासी भोजन नहीं लेना चाहिए और गेहूं का जो है कह सकते हो छना आटा नहीं लेना चाहिए और तला भुना ज़्यादा मसालेदार चीज़ें नहीं खाना चाहिए उनको। तो इसमें का डी ऑप्शन एकदम से हो जाएगा, उपरोक्त तो सभी चीज़ें नहीं लेनी चाहिए। अगला ऑप्शन भी आपका अड़सठ नंबर है कि गर्भावस्था में जो है किस तत्व की जो है आवश्यकता बढ़ जाती है, तो गर्भावस्था में जो है कैल्शियम की आवश्यकता बढ़ जाती है, इसका डी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला ऑप्शन भी आपका दिया हुआ है जो कि आपका उनहत्तर नंबर क्वेश्चन की गर्भवती महिला को जो है किस प्रकार का भोजन लेना चाहिए, तो उसको जो है पौष्टिक भोजन लेना चाहिए, मौसम के अनुसार पर्याप्त जल भी लेना चाहिए, दूध दही दूध से बनने वाले खाद्य पदार्थ सभी का सेवन करना चाहिए। अब इसमें का चौथा लगेगा, डी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला ऑप्शन भी आपका दिया कि गर्भावस्था के जो है किस माह में जो है रक्तचाप में जो है वृद्धि हो जाती है, तो आठवें माह में हो जाती है, इसका राइट विकल्प हो जाएगा पहला।
अगला ऑप्शन भी आपका गर्भवती महिला में जो है कौन सा जो है आंतरिक परिवर्तन जो है शारीरिक परिवर्तन होते हैं आंतरिक, ठीक है, तो ये सारी परिवर्तन होते हैं, इसका राइट हो जाएगा डी ऑप्शन। अगला ऑप्शन भी भी आपका दिया हुआ कि गर्भावस्था के समय जो है उत्पन्न होने वाला सामान्य लक्षण कौन सा है, ठीक है, तो देखा है तो मासिक धर्म बंद होना, जी मतलाना और स्वाभाविक संबंधी परिवर्तन ये जो होते हैं ये सारे होते हैं, ठीक है, सामान्य इसके लक्षण ही हैं, इसलिए आप डी लगाइएगा उपरोक्त सभी। अगला ऑप्शन भी आपका दिया हुआ है जो कि कि गर्भावस्था के दौरान जो है उत्पन्न होने वाला सामान्य कष्ट कौन सा है, तो वमन होना, मांसपेशियों में ऐंठन, ठीक है, टांगों में सूजन, ये सभी इसके कह सकते हो सामान्य कष्ट हैं। अगला ऑप्शन भी आपका कि गर्भवती महिला जो है अपना मानसिक स्वास्थ्य जो है कैसे सामान्य बनाए रख सकती है, ठीक है, तो प्रसन्नित होकर यानी खुशी होकर रख सकती है समय का आत्मा को उत्तेजनाओं से बचकर और धार्मिक और आध्यात्मिक विचारों को जो है मन में करके जो है बच सकती है, इसका डी ऑप्शन एकदम से रहेगा। अगला ऑप्शन भी आपका देखो कि गर्भावस्था में जो है निम्न में से किसका जो है ध्यान रखना चाहिए, तो देखा है तो पर्याप्त आराम का ध्यान रखना चाहिए, पौष्टिक आहार का भी रखना चाहिए और शारीरिक स्वच्छता, इन तीनों का जो है ध्यान रखना चाहिए गर्भावस्था में, ठीक है, इसका राइट विकल्प हो जाएगा डी उपरोक्त के सभी। अगला ऑप्शन भी आपका कि गर्भ गर्भावस्था में जो है जल की अतिरिक्त मात्रा की आवश्यकता जो है क्यों होती है, ठीक है, क्योंकि ये जो है रक्त को जो है तरलता प्रदान करने के लिए होती है, इसका वर्ज्य पदार्थों को जो है निष्कासन करने में भी होता है, इसलिए डी इसमें का नहीं होगा, इसमें का सी लगाइएगा क्योंकि दोनों के लिए रहेगा। अगला ऑप्शन भी आपका कि गर्भावस्था के जो है सामान्य कष्ट क्या हैं, तो मैंने अभी सामान्य कष्ट आपको बताया भी थे, ठीक है, आप डी लगाइएगा, उपरोक्त सभी इसमें राइट रहेंगे। अगला ऑप्शन भी आपका गर्भावस्था में जो है रक्त की कमी से जो है बचने के लिए जो है आपको क्या करना चाहिए, ठीक है, तो जो है सामान्य मात्रा में लौह लवण लेना चाहिए, इसका राइट विकल्प हो जाएगा। अगला ऑप्शन भी आपका कि गर्भिणी के जो है स्वास्थ्य की सुरक्षा के लिए जो है आवश्यक है, तो क्या आवश्यक है, तो जो है पर्सनल जो कह सकते हो जो स्वच्छता होती है, जो hygiene होती है उसकी आवश्यकता होती है, और जो है स्वच्छ वायु तथा प्रकाश की जो आवश्यकता होती है, वो अधिक वसा कह सकते हो लेना चाहिए, तो ये सब की आवश्यकता होती है, आप डी लगाइएगा। अगला ऑप्शन भी आपका कि प्रसव प्रक्रिया जो है अवस्था नहीं है, ठीक है, तो कौन सी जो है अवस्था नहीं है, तो भ्रूणावस्था, ये कोई भी भ्रूणावस्था की अवस्था नहीं है, ठीक है, प्रक्रिया नहीं है प्रसव की, और सारी प्रक्रिया है। अगला ऑप्शन भी आपका प्रसव का प्रकार नहीं है, तो प्रसव के हम प्रकार की बात कर ले तो आपका प्राकृतिक, आपका इंटरमेंटल प्रसव, जटिलतापूर्वक प्रसव, ठीक है, तो प्रसव का प्रकार नहीं है, ये क्वेश्चन आपका पूछ रहा है, ठीक है, तो आप इसमें का पहला ऑप्शन लगेगा एकदम सही रहेगा। अगला ऑप्शन भी आपका कि प्रसव जो है पर प्रक्रिया की जो है प्रमुख जो है अवस्थाएं होती है, तो इसकी तीन अवस्थाएं होती है। अगला ऑप्शन भी आपका हृदय के जो है में जो है कितने कक्ष होते हैं, तो हृदय में जो है भैया चार चैम्बर होते हैं, ठीक है, इसका राइट विकल्प रहेगा सी। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है कि सिजेरियन जो है शिशु उत्पन्न होते हैं, सिजेरियन शिशु जो है उत्पन्न होते हैं, तो ये जो है जटिलतापूर्वक प्रसव के द्वारा, ठीक है।
अगला ऑप्शन भी आपका दिया हुआ कि प्रसव प्रक्रिया की अवस्था है तो कौन सी है? तो विस्फारण अवस्था है, इसका राइट सी रहेगा। चलेगा, अगला ऑप्शन भी आपका दिया कि प्राकृतिक प्रसव को जो है कहा जाता है तो प्राकृतिक प्रसव को जो है स्वाभाविक प्रसव भी कहते हैं इसको, ठीक है, इसका सी ऑप्शन सही रहेगा। अगला ऑप्शन भी आपका दिया हुआ है, चलेगा, हाँ, अगला ऑप्शन भी आपका दिया हुआ है कि पेट के ऑपरेशन द्वारा कराया गया जो है प्रसव जो है ये क्या कहलाता है? तो ये जो है कॉम्प्लिकेटेड प्रसव कहलाता है, इसका राइट सी हो जाएगा। विकास का अर्थ क्या होता है? ठीक है, तो विकास का अर्थ होता है परिवर्तन, ठीक है, चेंजेस होता है। अगला ऑप्शन भी आपका कि विकासात्मक कार्य की जो है असफलता के लिए जो है उत्तरदायी कारक क्या हैं? तो उपरोक्त जो है अवसर प्राप्त न होना, वांछित अभिप्रेरणा प्राप्त न होना, ये दोनों है इसके कह सकते हो, ठीक है, इसके उत्तरदायी कारक हैं। ऑप्शन भी आपका दिया हुआ नब्बे नंबर की बाल विकास को जो है प्रभावित करने वाले तत्वों में जो है सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व जो है कौन सा है? तो वंशानुक्रम और जो है वातावरण है, ठीक है, इसका डी ऑप्शन सही रहेगा। अगला ऑप्शन भी आपका वंशानुक्रम के जो है वाहक होते हैं, तो वंशानुक्रम के जो वाहक वाहक होते हैं जीन्स होते हैं, ठीक है, इसका राइट विकल्प हो जाएगा जीन्स। अगला ऑप्शन भी आपका दिया हुआ है जो कि है आपका कि जन्म के बाद जो है विकास की जो है कितनी अवस्था, विकास को जो है कितनी अवस्थाओं में जो है बांटा गया है, ठीक है, तो इसको जो है छह अवस्थाओं में बांटा गया, इसका सी ऑप्शन सही रहेगा। अगला ऑप्शन भी आपका शैशवावस्था की उम्र कितनी होती है? तो शैशवावस्था की जो उम्र होती है ये जो है जन्म से दो साल की मानी जाती है। अगला ऑप्शन भी आपका कि पूरी बाल्यावस्था की उम्र कितनी होती है? तो ये जो है ये छः वर्ष तक मानी जाती है। अगला ऑप्शन भी आपका क्रोमोसोम के जो है प्रकार होते हैं, तो क्रोमोसोम जो है एक्स वाई होता है, सभी को पता होगा, ठीक है। अगला ऑप्शन भी आपका कि स्त्री की जो है परिपक्व कोशिका में जो है केवल क्रोमोसोम होता है, तो स्त्री में जो है एक्स क्रोमोसोम होता है, सभी को पता होगा, ठीक है। अगला ऑप्शन भी आपका दिया हुआ कि स्त्री तथा पुरुषों में जो क्रोमोसोम पाए जाते हैं तो तेईस तेईस जोड़े पाए जाते हैं, सभी को पता होगा, इसका जो है सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला ऑप्शन भी आपका गर्भावस्था में जो होने वाला आंतरिक परिवर्तन नहीं है, तो गर्भावस्था में कौन सा परिवर्तन जो है नहीं होता है आंतरिक, ये आपको बताना है, ठीक है। तो ये जो है चयापचय परिवर्तन भी होता है, त्वचा में परिवर्तन, ये सारे परिवर्तन होते हैं, लेकिन वमन वमन का कोई भी परिवर्तन नहीं होता, इसलिए बी ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला ऑप्शन भी आपका दिया हुआ है निन्यानवे नंबर कि जो है गर्भधारण के समय जो निर्धारित होने वाली जो स्थिति नहीं है, तो कौन सी स्थिति नहीं है, तो वातावरण नहीं है और सारी स्थितियां हैं। अगला ऑप्शन भी आपका दिया कि गर्भावस्था का जो है शारीरिक परिवर्तन है, तो ये क्या है, तो ये जो है उदर का बढ़ जाना, वजन बढ़ना, मासिक धर्म रुक जाना, ये सभी हैं, इसलिए डी ऑप्शन सही रहेगा, उपरोक्त सभी।
गर्भावस्था में जो है के जो है प्रथम पाँच माह में जो है पाया जाने वाला लक्षण कौन सा है? ठीक है, तो जी मतलाना, मासिक धर्म बंद हो जाना, ये स्तनों का विकार विकास, ये सभी है। ठीक है, इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। गर्भावस्था के जो है अंतिम चार माह में जो है पाए जाने वाले लक्षण कौन से होते हैं? ठीक है, तो इसमें जो है स्तनों में अत्यधिक भार वृद्धि, ये सभी है, रक्तचाप में वृद्धि। ठीक है, तो इसमें का भी डी ऑप्शन सही रहेगा। अगला ऑप्शन भी आपका कि गर्भावस्था की जो है प्रमुख शिकायत नहीं है, तो कौन सी नहीं, तो विशिष्ट परेशानियां जो है नहीं है और सारी हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन भी आपका कि गर्भावस्था की जो है सामान्य परेशानी नहीं है, परेशानी कौन सी नहीं है सामान्य? ठीक है, तो हृदयघात जो है इसकी कोई भी सामान्य कह सकते हो परेशानी नहीं है और सारी इसमें की परेशानी है। अगला क्वेश्चन भी आपका गर्भावस्था में जो है रक्त अल्पता रोग जो है किस खनिज तत्व की कमी से होता है? तो ये आयरन की कमी से होता है, लौह तत्व की कमी से इसको हम कहते हैं, इसका सी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन भी आपका कि गर्भपात का प्रकार नहीं है। ठीक है, ये क्वेश्चन काफ़ी बार विश्वविद्यालय में रिपीट हुआ है। तो गर्भपात का प्रकार नहीं है, तो कौन सा प्रकार नहीं भैया? ठीक है, तो आपका चलेगा, हाँ ये आपका अनिवार्य गर्भपात और विशेष गर्भपात या फिर अपूर्ण गर्भपात या फिर पूर्ण गर्भपात, तो कौन सा गर्भपात का प्रकार नहीं है? तो विशेष गर्भपात। ठीक है, तो ये जो है इसका कोई भी प्रकार नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन पे आपका दिया हुआ है जो कि है आपका आर एच फैक्टर होता है, तो ये फैक्टर क्या होते हैं? तो ये जो है दो प्रकार के होते हैं फैक्टर। अगला क्वेश्चन भी आपका रक्त अल्पता जो है हो जाती है, रक्त अल्पता यानी खून की कमी जो है हो जाती है। ये जो है जब रक्त में जो है लौह तत्व लवण की कमी होती है तब होती है, और फोलिक एसिड की कमी, इन दोनों की कमी से जो है रहो कह सकते हो रक्त की कमी यानी रक्त अल्पता रोग हो जाता है। ठीक है, इसका सी ऑप्शन लगाइएगा सही रहेगा। अगला ऑप्शन आपका गर्भपात का प्रकार है, तो अनिवार्य गर्भपात जो है संभावित गर्भपात, पूर्ण गर्भपात, ये सभी इसके प्रकार ही हैं, इसलिए डी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन भी आपका गर्भपात का कारण क्या है? ठीक है, तो इसका कारण है रक्त की कमी और गर्भा गर्भाशय के जो है स्थान युक्त हो जाना और तीव्र ज्वर की स्थिति, ये सभी इसलिए डी ऑप्शन सही रहेगा। जन्म से जो है पूर्व विकास की अवस्था नहीं है, तो कौन सी नहीं है? तो शैशवावस्था नहीं है। ठीक है, अगला क्वेश्चन भी आपका ये दिया हुआ है कि जन्म से पूर्व का मतलब होता है पहले की अवस्था नहीं है। ठीक है, तो जन्म से पहले आपके डिब्ब अवस्था भी होती है, भ्रूणावस्था होती है, पूर्ण का ये भी अवस्था होती है, लेकिन जो है शैशवावस्था तो भैया जन्म के बाद बच्चे की स्टार्ट होती है, ना कि जन्म के पहले प्रेगनेंसी में स्टार्ट होती है। ठीक है, अगले प्रश्न पढ़ेंगे कि जायगोट अवस्था की अवधि कितनी होती है? तो जायगोट की अवस्था जो होती है निषेचन से जो है ये दो सप्ताह होती है, इसका सी ऑप्शन सही रहेगा। भ्रूणावस्था जो है, भ्रूणावस्था की अवधि कितनी होती है? तो ये जो है निषेचन से दूसरे सप्ताह से जो है ये दो माह तक होती है, इसका बी ऑप्शन सही रहेगा। अगला ऑप्शन आपका गर्भावस्था है, तो गर्भावस्था जो है शिशु जन्म के समय की जो एक अवधि है, ठीक है, एक पीरियड है, एक समय है।
अगला क्वेश्चन भी आपका अंडाणु जो है गर्भित होने के लिए जो है पहुंचता है, तो ये जो है आपका फैलोपियन ट्यूब में पहुंचता है, इसका राइट विकल्प हो जाएगा सी, बिल्कुल सही। ये क्वेश्चन पूछा भी गया था। नए जीव का जो है पोषण करने के लिए ओमन में जो है पाया जाने वाला पदार्थ है तो प्रोटीन है, ठीक है, इसका बी ऑप्शन सही रहेगा। जाइगोट का जो है आकार होता है, तो जाइगोट का आकार जो होता है अंडा नुमा होता है, यानी अंडे के आकार का होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी आपका कि दो माह के जो है भ्रूण का भार जो है हो जाता है, तो ये जो है बीस ग्राम का हो जाता है, इसका बी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन भी आपका कि पूर्णकाय जो है भ्रूणावस्था में जो शिशु की लंबाई होती है, तो ये इसमें जो है लंबाई इसकी बढ़ जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी आपका भ्रूणावस्था में जो है, तो ये जो है भ्रूणावस्था में जो भ्रूण मानवीय स्वरूप ग्रहण करने लगता है और सभी विकास प्रारंभ हो जाते हैं, शिशु गर्भ में जो है घूमने भी लगता है, ठीक है। ये सारी क्रियाएं होती हैं, इस तरह डी लगाइएगा। अगला ऑप्शन भी आपका नवजात शिशु को जो है साधारण लंबाई होती है, तो कितनी होती है, तो 45 से जो है बावन सेंटीमीटर होती है, इसका सी ऑप्शन सही रहेगा। अगला ऑप्शन भी आपका जन्म के समय जो है बालक की औसत भार होता है बालक में, तो ये जो है साढ़े तीन के जी के होता है, ठीक है। अगला ऑप्शन भी आपका ये जन्म के समय बच्चे का जो है वजन की यहाँ से बात की गई है, इसका वेट कितना होता है, तो तीन किलो से लेकर साढ़े तीन के जी तक इसका वेट होता है, ठीक है। अगले प्रश्न पढ़ेंगे जो कि आपका दिया हुआ है आपका चलेगा। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है एक सौ तेईस नंबर कि बालक का जो है भार एक वर्ष में जो है बढ़ जाता है, तो ये जो है तीन गुना बढ़ जाता है, इसका बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है कि एक वर्ष में जो है बालक की हड्डियों की जो, जो संख्या होती है वो कितनी होती है, ठीक है, तो तीन सौ जो है पचास होती है। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है यदि वयस्क यदि वयस्क में यदि हड्डियों की संख्या पूछेगा तो दो सौ छः रहेगी, ये याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी आपका कि कौन सी जो है समस्या पर्याप्त तो पोषण न मिल पाने की स्थिति में जो है हो जाती है, तो देखा जाए तो खराब आपका स्वास्थ्य हो गया, बीमारियों का आसानी से शिकार हो जाना और मानसिक विकास में बाधा, ठीक है, ये सभी शिकार स्थिति में हो जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है कि बच्चों के विकास को जो है प्रभावित करता है, तो देखा जाए तो आर्थिक स्थिति आपके घर की स्थिति कैसी है, पोषण आप कैसा ले रहे हैं, न्यूट्रिशन कैसा आपका, हार्मोनल भी इसमें कि उसकी भी भूमिका रहती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ कि माता के जो है दूध में जो है कार्बोहाइड्रेट किस रूप में होता है, तो ये लैक्टोज के रूप में होता है, ठीक है। दूध चाहे कोई भी रहा हो वो लैक्टोज की के रूप में ही होता है, लैक्टोज की ही मात्रा पाई जाती है उसमें, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है कि शिशु को जो है कृत्रिम आहार जो है किस स्थिति में दिया जाता है, तो उसको जो है जब माता जो है किसी संक्रमण रोग से पीड़ित हो, ठीक है, तब दिया जाता है। माता को बुखार आ गया हो, माता को जो है कोई स्तन में कोई रोग हो गया हो, तब ये दिया जाता है, ठीक है, कृत्रिम आहार, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी आपका कि कौन सा जो है शिशु आहार के रूप में जो है बाजार में जो है उपलब्ध है, तो देखा जाए तो लैक्टोज, लैक्टोजन, नेस्टोजन ये सारे उपलब्ध हैं। अगला क्वेश्चन भी आपका कि परिपक्व शिशु जो है किसे कहा जाता है, तो ये जो है जिसका वजन जो है तीन किलोग्राम से जो है कम होता है उसे कहते हैं, पहला ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका एक वर्ष के जो है स्वस्थ शिशु का जो है वजन उसके जन्म काल का जो है जितना हो जाता है, तो ये जो है डेढ़ गुना हो जाता है। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया कि मसाले हुए ठोस आहार में जो है निम्न में से कौन शामिल है, ठीक है, तो उबली सब्जियां, फल जो है मसल कर और उबला हुआ अंडा, रोटी को जो है दाल में भिगोकर, तो ये सारे हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया कि शैशवावस्था में जो है निम्न में से किन जो है पौष्टिक तत्वों की जो है आवश्यकता होती है, तो कैलोरी, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, विटामिन, खनिज सभी की आवश्यकता होती है, ठीक है, आप डी लगाइएगा। अगला ऑप्शन भी आपका जन्म से जो है छः महीने तक के जो है शिशु के वो जो है प्रति किलोग्राम भार के अनुसार जो है कितनी कैलोरी की आवश्यकता होती है, ठीक है, तो उसको जो है 120 कैलोरी की आवश्यकता होती है प्रति किलो, ठीक है, किलोग्राम के भार से एक किलो के हिसाब से 120 कैलोरी की आवश्यकता होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी आपका कि जन्म के समय जो है भारतीय बच्चों की जो औसतन ऊंचाई कितनी है, तो उसकी जो है पचास सेंटीमीटर है, इसका सी ऑप्शन सही रहेगा। अगला ऑप्शन भी आपका नवजात शिशु की जो है नाड़ी की जो है गति हो प्रति मिनट होती है, तो कितनी होती है, तो ये जो है एक सौ पच्चीस पचास बार होती है, डेढ़ सौ बार, ठीक है। अगला ऑप्शन भी आपका सामान्य नवजात शिशु जो है कितने घंटे की जो है नींद लेता है, तो जो है बीस घंटे के लिए लेता है, इसका पहला विकल्प सही हो जाएगा। अगला ऑप्शन भी आपका कि कोलेस्ट्रम क्या है, क्वेश्चन बहुत ही बार रिपीट हुआ है, तो कोलेस्ट्रम जो है ये माँ का प्रथम स्तन दूध होता है, ठीक है, इसका जो है बी ऑप्शन सही रहेगा। अगला ऑप्शन भी आपका नवजात शिशु में जो है कौन सी जो है इंद्रियां सबसे कम विकसित होती हैं, ठीक है, तो देखना, देखना जो है नवजात शिशु में बहुत ही कम विकसित होता है, ठीक है, ये याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन भी आपका कि तीन किलोग्राम वाले नवजात शिशु का भार जो है लगभग दो गुना हो जाएगा, तो ये जो है छः छः महीने के बाद हो जाएगा, ठीक है, सिक्स मंथ के बाद। अगला क्वेश्चन भी आपका कि चाय में पाया जाता है, तो चाय में जो है थियोफाइलिन, कैफीन और टेनिक एसिड ये सभी पाई जाती हैं, इसलिए आप डी लगाइएगा उपरोक्त सभी, ठीक है। ये क्वेश्चन भी रिपीट हुआ सभी विश्वविद्यालय में पिछले साल। अगला क्वेश्चन भी आपका अल्फा टॉक्सिन पाए जाते हैं, तो ये जो है मूंगफली में पाए जाते हैं, इसका पहला ऑप्शन। अगला ऑप्शन भी आपका एक नवजात शिशु की जो है लंबाई व वजन होता है, ठीक है, तो लंबाई वजन की हम बात कर ले तो तिरपन सेंटीमीटर और जो है तीन पॉइंट फाइव के जी का होता है, ठीक है। अगला प्रश्न पढ़ेंगे जो कि आपका दिया हुआ है कि हाइपर यानी हाइपरटेंशन के जो है साधारण साधारणतया जो है कहा जाता है, हाइपरटेंशन को जो है साधारणतया कहा जाता है, तो इसको जो है साइलेंट किलर भी कहते हैं, ठीक है। हाइपरटेंशन को जो है साइलेंट किलर के नाम से भी जाना जाता है, ये याद कर लो, क्वेश्चन बिल्कुल बनेगा एग्जाम में।
अगला क्वेश्चन भी आपका दिया कि पकाने, हाँ चलिए अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है कि पकाने के जो है किस तेल में जो है सबसे अधिक जो है मात्रा वसा अम्ल की होती है, ठीक है, तो किसमें होती है, तो नारियल का तेल में। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है कि यकृत जो है उत्पन्न नहीं करता है, तो यकृत जो है क्या नहीं उत्पन्न करता है, तो गामा जो है ग्लो आपका ग्लोब्यूलिन नहीं उपलब्ध जो है कह सकते हो उत्पन्न करता है और सभी चीज़ें जो कह सकते हो उत्पन्न करता है। अगला क्वेश्चन भी आपका कि मानव शरीर में जो अनिवार्य अमीनो अम्लों की संख्या जो है कितनी होती है, तो नौ होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया कि एकीकृत बाल विकास सेवा योजना जो है शुरू की गई थी, तो ये जो है दो अक्टूबर जो है उन्नीस सौ पचहत्तर को। ये क्वेश्चन बिल्कुल बनेगा एग्जाम में, इसको तैयार कर लो। अगला क्वेश्चन भी आपका रक्त शर्करा का जो है स्तर और ऑक्सीजन जो है नियंत्रित होता है, तो ये जो है देखा जाए तो किसके माध्यम से होता है, तो इसमें तो क्वेश्चन नहीं दिया हुआ है, इनमें से कोई नहीं, ठीक है, चलेगा इसको छोड़ दीजिएगा। अगले हम देखेंगे कि इनमें से जो है कौन सा एंजाइम जो है कैल्शियम की उपस्थिति में जो है दूध की जो है कैसीन प्रोटीन पर जो है क्रिया करके उसे दही में परिवर्तित कर देता है, ठीक है, तो रेनिन कर देता है, इसका पहला विकल्प हो जाएगा। अगला क्वेश्चन भी आपका कि किस अवस्था में जो है अत्यधिक प्रोटीन की आवश्यकता होती है, तो किसमें होती भैया, गर्भावस्था में होती है, इसका जो राइट विकल्प रहेगा सी। नियासिन की कमी से जो है कौन से रोग होता है भैया, पेलाग्रा रोग होता है, ये क्वेश्चन मैंने कराया भी था, बहुत ही महत्वपूर्ण है। जीवन रक्षक घोल जो है किस अवस्था में पिया जाता है भैया, निर्जलीकरण में, ठीक है, ओ आर एस का घोल जिसको हम कहते हैं। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है कि निम्न में से कौन सा जो है कार्यक्रम स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा नहीं चलाया जाता है, ठीक है, तो कौन सा नहीं चलाया जाता है, विशिष्ट पोषण कार्यक्रम ये नहीं चलाया जाता है और सारे चलाए जाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी आपका कि महिलाओं के लिए जो है कौन सा जो है कार्यक्रम है, तो ए एन पी कार्यक्रम है, इसका पहला विकल्प सही रहेगा। अगला क्वेश्चन भी आपका कि शरीर जो है कार्बोहाइड्रेट को जो है किस रूप में भंडारित करता है, तो ग्लाइकोजन के रूप में, ये भी क्वेश्चन रिपीट हुआ है, इसका सी ऑप्शन सही रहेगा। ये सारे क्वेश्चन आप तैयार कर लो। ये आपकी थ्री यूनिट है, यानी इकाई आपका तीसरा मैं कवर कर रहा हूँ, चौथी भी आपकी यूनिट आ जाएगी जो कि आपकी लास्ट यूनिट है। आप चारों यूनिट जो है रट लो, भी काफ़ी समय है, इससे बाहर एग्जाम में कोई भी प्रश्न नहीं देखने को मिलेगा, इस बात की मैं गारंटी लेता हूँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी आपका कि बी एम आई की जो है गणना का सूत्र क्या होता है, ठीक है, तो इसका पहला ऑप्शन सही रहेगा शारीरिक भार किलोग्राम में अपान जो है लंबाई गुणे चौड़ाई, ठीक है, लंबाई मीटर में लंबाई का स्कोर हो जाएगा, ठीक है, एम स्क्वायर। अगला क्वेश्चन भी आपका कि विटामिन बी जो बी टू जो है संबंधित है, तो ये जो है किससे संबंधित है, तो एफ एम एन और एफ ए डी से संबंधित, इसका पहला ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन भी आपका, अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है जो कि है कि आवश्यक जो है वसीय अम्ल है, तो क्या है, तो इसका सी ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन भी आपका कि आमाशय के जो है गैस्ट्रिक जो ग्रंथियाँ जो होती है एंजाइम स्रावित करती हैं, तो ये जो है पेप्सिन करती हैं, इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। किस उम्र में जो है सिर और जो है सीने की जो है गोलाई जो है बराबर होनी चाहिए, ठीक है, तो दो वर्ष में।
अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है कि भोजन में जो है प्राकृतिक रूप से उपस्थित सबसे मीठा कार्बोहाइड्रेट कौन सा होता है? तो फ्रक्टोज होता है। ये भी क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन भी आपका है गर्भवती माता के लिए जो आयरन और कैल्शियम का जो है आरडीए क्या होता है? ठीक है, तो आरडीए जो इसका होता है सत्ताईस किलोग्राम ये होता है, इसका डी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है कि एक दो वर्ष के बालक को जो है प्रतिदिन कितने ग्राम प्रोटीन की जो है आवश्यकता होती है? तो उसको जो है बारह पॉइंट करीब करीब साढ़े बारह ग्राम बारह पॉइंट फाइव की आवश्यकता होती है। किसी व्यक्ति को जो है पोषण संबंधी जो है समस्त जो है कह सकते हो आवश्यकताओं को पूरा करता है तो संतुलित आहार करता है, ठीक है, बैलेंस डाइट करता है। अगला क्वेश्चन भी आपका कि मनुष्य में जो है गर्भकाल की अवधि कितनी होती है भैया? तो दो सौ अस्सी दिन होती है, नौ महीने की होती है। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है हर साल। गर्भावस्था में जो है विकास प्रभावित होता है, तो ये जो प्रभावित होता है ये माता के पोषण से भी होता है और जो है माता की उम्र से भी होता है और गर्भ से में पल रहे शिशुओं की संख्या से भी होता है। बिल्कुल आप इसमें डी लगाइएगा, उपरोक्त सभी से प्रभावित होता है। अगला क्वेश्चन आपका शिशु को जो है इस उम्र में जो है केवल माँ का दूध ही देना चाहिए, तो छः महीने तक जो है माँ का ही दूध देना चाहिए, इसका सी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका स्तनपान जो है माँ के लिए जो है क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि जो है स्तनपान स्तन और अंडाशय के खतरे को जो है कम करता है और स्तनपान जो है माँ का कर्तव्य भी है और साथ में जो है स्तनपान कोलेस्ट्रॉल के खतरे को भी कम करता है। ठीक है, इसका डी ऑप्शन सही रहेगा। किस आयु में जो है विनिंग प्रारंभ करना चाहिए, ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है, तो छः महीने के बाद ही जो है आपको विनिंग प्रारंभ करना चाहिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है कि दुग्ध उत्पादन के लिए कौन सा हार्मोन्स जो उत्तरदायी होता है? ठीक है, तो प्रोलैक्टिन होता है, ये भी क्वेश्चन रट लो, बिल्कुल फंसेगा एग्जाम में। अगला क्वेश्चन भी आपका पूर्ण अवधि के जो है शिशुओं में जो है लौह तत्व के भंडार कितने समय तक जो है हैं, ठीक है, कितने समय तक ये चलते हैं, तो ये जो है ये चार से छः महीने तक चलते हैं, इसका सी ऑप्शन सही रहेगा। पेप्टाइड बंध उपस्थित होता है, तो ये जो है प्रोटीन में उपस्थित होता है, सी ऑप्शन। सल्फर युक्त जो है अमीनो अम्ल है, तो ये क्या है, ठीक है, तो आपका ये जो है आपका मेथियोनिन और जो है सिस्टीन है, इसका पहला ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका शरीर में जो है जेडन यानी जिंक की आवश्यकता होती है, तो इसकी जो है आवश्यकता प्रतिरक्षा के लिए होती है, इम्यूनिटी के लिए होती है। अगला क्वेश्चन आपका शरीर के जो है शरीर के तापमान को नियंत्रित करता है, तो भैया जल जो होता है शरीर के तापमान को नियंत्रित करता है, कंट्रोल करता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन भी आपका कि छोटी आंत का जो है आपका सतही क्षेत्रफल जो है बढ़ जाता है, तो ये जो है आपका रस अंकुर में। अगला क्वेश्चन भी आपका कि शैशवावस्था का जो है विकासात्मक कार्य क्या होता है, तो देखा जाए तो चलना सीखना, ठोस भोजन ग्रहण करना, वार्तालाप करना, बातें सीखना, ठीक है, ये सभी होते हैं, इसलिए डी लगाइएगा उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हो कि विकासात्मक कार्य पर जो है प्रभाव डालने वाला कारक कौन सा है, तो परिपक्वता, संस्कृत और जो है व्यक्तित्व मूल्य, ये सारे कह सकते हो इसके कारक ही हैं, डालने वाले फैक्टर ही हैं।
अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है कि विकासात्मक कार्य वह कार्य है जो किसी जो है निश्चित आयु पर व्यक्ति में जो है प्रकट होता है और इस कार्य की सरलता से जो है उसे जो है प्रसन्नता और असफलता से दुख प्राप्त होता है और बाद में जो है कार्य में कठिनाई आती है। तो ये जो कथन है, ये कथन जो है हैविंग हस्ट का कथन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी आपका कि वंशानुगत कारक वे जन्मजात विशेषता हैं, ठीक है, विशेषताएं हैं जो बालक के जन्म से के समय से ही जो है पाई जाती हैं। तो ये जो है डिक मेयर ने कहा था, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी आपका देखिए बालक के जो है विकास को प्रभावित करने वाले तत्व कौन से हैं, तो वंशानुक्रम और वातावरण है, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी आपका कि बालक के जो है शरीर और मानसिक विकास को जो है प्रभावित करती है, तो देखा जाए तो यौन भेद और जो है रोग बुद्धि ये सभी करते हैं, इसलिए डी लगाइएगा उपरोक्त सभी। भाई इतने ही क्वेश्चन थे, ज़्यादा कोई विशेष क्वेश्चन ज़्यादा नहीं थे भाई, इतने क्वेश्चन तैयार कर लो। यूनिट आपके जो है थ्री है, ठीक है। इसमें जो है एक हज़ार दिवसीय भोजन ये आपकी unit 3 थी। इसके बाद जो है स्वास्थ्य सामुदायिक आपकी जो फोर यूनिट है, इसको भी जो है कल या परसों तक उसकी भी क्लास आ जाएगी। लास्ट यूनिट वही आपकी बची हुई है, इसकी प्ले लिस्ट मैंने क्रिएट कर दी है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप जाकर सारे जो है चैप्टर वाइज भी क्लासें ले सकते हैं। और दो लिंक आपको दूंगा, पिछले साल के काफ़ी मैंने मॉडल पेपर सॉल्व किए हैं जो हाल ही में पेपर हुआ है, हो सकता है मैंने आपके भी विश्वविद्यालय का पेपर सॉल्व किया है, एक बार पेपर भी देख लीजिएगा, जो कहीं ना कहीं आपको अपने एग्जाम में बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा अच्छे नंबर दिलाने के लिए। मिलता हूँ वीडियो के लिए, तब तक सभी को thank you for watching this video.